नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। पश्चिम बंगाल में कोलकाता कांड ने ममता सरकार की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। जूनियर डॉक्टरों के आक्रोश के आगे Mamata Banerjee के सारे दाव फेल होते जा रहे हैं। वहीं मामले में एक के बाद एक सीबीआई के खुलासे चौंकाने वाले हैं। जिस तरह से टीएमसी सरकार की पुलिस पर गंभीर आरोप लग रही है, उससे वहां की आम जनता का गुस्सा भी फूट पड़ा है। इतना ही नहीं, सीबीआई के साथ साथ अब इस मामले में ईडी ने भी सख्त रुख अपना लिया है और ईडी एक्शन की डर से टीएमसी के कई नेता कांप उठे हैं। वहीं कोलकाता कांड मामले में सीबीआई ने लेफ्ट की नेता मीनाक्षी मुखर्जी से पूछताछ करके हलचल और ज्यादा बढ़ा दी है। कोलकाता कांड मामले की मौजूदा हालात पर तमाम तरह के सवाल सुलग रहे हैं। कोलकाता कांड मामले में सीबीआई एक्शन से बवाल क्यों? कैसे ईडी की रडार पर आए टीएमसी के कई नेता? मामले में सीबीआई ने क्या किए चौंकाने वाले खुलासे? ममता से डॉक्टरों की बातचीत क्यों हुई बेनतीजा? इन सवालों ने सियासी पारा हाई कर दिया है और Mamata Banerjee की टेंशन को बढ़ा दिया है। सुलगता में आगे बताएंगे सीबीआई ने क्या किए बड़े खुलासे, क्यों सस्पेंड हुए थाने के एसएचओ साहब और मीटिंग में क्यों नहीं बन पाई बात। लेकिन सबसे पहले बात सीबीआई और ईडी एक्शन की। दरअसल कोलकाता डॉक्टर केस की जांच कर रही सीबीआई ने मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी की युवा शाखा के नेता मीनाक्षी मुखर्जी से पूछताछ की है, तो दूसरी तरफ वहीं ईडी ने आरजीकर मेडिकल कॉलेज की रोगी कल्याण समिति के सदस्य रहे टीएमसी के विधायक सुदीप्तो रॉय से पूछताछ की। सीबीआई के दफ्तर पर मुखर्जी ने मीडिया कर्मियों से कहा कि हम आरजीकर अस्पताल की पीड़िता के लिए न्याय चाहते हैं, हम महिला चिकित्सक के हत्यारों को सजा दिलाना चाहते हैं और त्वरित न्याय चाहते हैं और इसके लिए मैं यहाँ सीबीआई कार्यालय में आई हूँ। अब गौर करने वाली बात यह है कि मुखर्जी पीड़िता के लिए न्याय की मांग करने वाले आंदोलन में सबसे आगे रही थी। उन्होंने अपने समर्थकों के साथ 9 अगस्त को आरजीकर अस्पताल के सामने उस समय जबरदस्त विरोध प्रदर्शन किया था जब पुलिस मृत चिकित्सक का शव लेकर जा रही थी। ईडी ने टीएमसी नेता सुदीप्तो रॉय से क्यों की पूछताछ? इस बीच ईडी ने डॉक्टर सुदीप्तो राय को तलब किया, जिनके घर और नर्सिंग होम और अन्य संपत्ति की पिछले सप्ताह ईडी और सीबीआई दोनों ने तलाशी ली थी। ईडी ने छापेमारी के दौरान उनके मोबाइल और अन्य डिजिटल उपकरण भी जब्त किए थे। ईडी गिरफ्तार किए गए पूर्व अस्पताल प्रमुख Sandeep Ghosh के कार्यकाल के दौरान आरजीकर अस्पताल में कथित वित्तीय अनियमितताओं के धन के लेन देन की जांच कर रही है। प्रिंसिपल Ghosh को हत्या के मामले और वित्तीय घोटाले दोनों में गिरफ्तार किया गया है। इससे पहले कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज में रेजिडेंट डॉक्टर के साथ हुई घटना ने पूरे देश का गुस्सा सामने ला दिया। कोलकाता पुलिस ने एक आरोपी को जल्द ही गिरफ्तार भी कर लिया था, लेकिन बाद में कोर्ट के हस्तक्षेप के बाद यह केस सीबीआई को सौंप दिया गया। वहीं परत दर परत खुले इस केस ने आरजीकर कॉलेज की अनियमितताओं को भी सबके सामने उजागर कर दिया है। कॉलेज के पूर्व प्रिंसिपल घोष को सीबीआई ने पहले वित्तीय अनियमितताओं और अब सबूतों से छेड़छाड़ और एफआईआर में देरी के मामले में बंद किया हुआ है। विपक्षी दलों का कहना है कि घटना के होने के एक दिन बाद ही कॉलेज के प्रिंसिपल की तरफ से घटना स्थल के पास नवीनीकरण करवाने का आदेश दे दिया गया। जब छात्रों ने दबाव डाला तो उनको सस्पेंड करने की जगह उन्हें दूसरे अस्पताल में ट्रांसफर दे दिया गया। आखिर उन्हें क्यों बचाने की कोशिश की जा रही है? इस केस को लेकर जूनियर डॉक्टरों ने लगातार अपना धरना प्रदर्शन जारी रखा, जिसे देखते हुए प्रदेश के मुख्यमंत्री Mamata Banerjee ने उनसे मुलाकात की और उनकी प्रमुख पांच में से तीन मांगों को मानकर उनसे धरना खत्म करने के लिए कहा, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं हुआ। इससे पहले कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में हुए लेडी डॉक्टर केस में सीबीआई ने एक बड़ा खुलासा किया था। जांच एजेंसी का कहना है कि मुख्य आरोपी संजय राय की गिरफ्तारी के दो दिन बाद उनके कपड़े और सामान बरामद किए गए थे। कोलकाता पुलिस ने यह जानते हुए कि आरोपी से जुड़े सामान अपराध में उसकी भूमिका तय करने में अहम साबित हो सकते हैं, इसके बावजूद देरी कर दी गई थी। एक अधिकारी ने कहा कि मुख्य आरोपी और सह आरोपी के बीच आपराधिक साजिश रचे जाने की संभावना है। Tala police station, crime scene और मेडिकल कॉलेज के सीसीटीवी फुटेज के साथ दोनों आरोपियों को आमने सामने बिठाकर पूछताछ की जाएगी। उनके फोन से निकाले गए मोबाइल डेटा की भी जांच की जाएगी ताकि उनके बीच हुई बातचीत से इस मामले में संभावित साजिश का पता लगाया जा सके। सीबीआई ने पुलिस पर क्या लगाए गंभीर आरोप? कोलकाता पुलिस ने मुख्य आरोपी संजय रॉय को वारदात के एक दिन बाद 10 अगस्त को सीसीटीवी फुटेज के आधार पर गिरफ्तार किया था। उसे वारदात के दिन तड़के चार बजे के करीब में अस्पताल के सेमिनार हॉल में प्रवेश करते हुए देखा गया था। एक सीबीआई अधिकारी ने कहा कि अपराध में आरोपी की भूमिका पहले से ही सामने आ चुकी थी, लेकिन पुलिस ने उसके कपड़े और सामान जब्त करने में दो दिन की आवश्यक देरी कर दी, अनावश्यक देरी कर दी। हालांकि Calcutta High Court के आदेश के बाद 14 अगस्त को सीबीआई ने इस केस की जांच अपने हाथ में ले ली थी। इससे पहले कोलकाता पुलिस इसकी जांच कर रही थी। इस मामले में सीबीआई ने पूर्व प्रिंसिपल Sandeep Ghosh और Tala police station के प्रभारी Abhijeet Mandal को गिरफ्तार किया। दोनों पर वारदात से जुड़े सबूत नष्ट करने और जांच की दिशा भटकाने का आरोप है। सीबीआई की पूछताछ में भी दोनों सहयोग नहीं कर रहे। वहीं दो दिन पहले ही आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के पूर्व प्राचार्य डॉक्टर Sandeep Ghosh और ताला थाना प्रभारी Abhijeet Mandal की सीबीआई हिरासत तीन दिन के लिए और बढ़ा दी गई। सीबीआई ने अदालत को बताया कि दोनों पूछताछ में अधिकारियों के साथ सहयोग नहीं कर रहे, इसलिए इनकी हिरासत बढ़ाए जाने की जरूरत है। जांच एजेंसी ने यह भी कहा कि उसे लेडी डॉक्टर के साथ दुष्कर्म का अभी तक कोई सबूत नहीं मिला है।
आरोपी के मोबाइल कैसे खोलेंगे कई राज। सीबीआई के वकील ने कहा कि उनके अधिकारियों को अभी तक डॉक्टर के दरिंदगी या हत्या में Sandeep Ghosh और Abhijeet Mandal की कोई प्रत्यक्ष संलिप्तता साबित करने वाला सबूत नहीं मिला है। यह भी कहा कि गिरफ्तार किए गए दोनों ने डॉक्टर का शव बरामद होने वाले दिन कई बार एक दूसरे से बात की थी। दोनों के कॉल डिटेल से सीबीआई को पता चला है कि उन्होंने उस दिन कुछ खास नंबरों पर कॉल भी किए थे। अदालत में दिए गए बयान में कहा गया है कि पूर्व प्रिंसिपल Sandeep Ghosh पूरी प्रक्रिया पर नजर रखने के बजाय जानबूझकर घटनास्थल से अनुपस्थित था। जांच एजेंसी को शक है कि Sandeep Ghosh किसी और से बात कर रहे थे और उसी से आदेश ले रहे थे। इसके बाद अदालत ने Sandeep Ghosh और Abhijeet Mandal की सीबीआई रिमांड अवधि तीन दिन और बढ़ाकर 20 सितंबर तक कर दी। सीबीआई ने कहा था कि ताला थाना प्रभारी Abhijeet Mandal को सबूतों से छेड़छाड़ करने, एफआईआर दर्ज करने में देरी करने और अन्य आरोपों के लिए गिरफ्तार किया गया। सीबीआई अधिकारियों द्वारा पूछताछ के दौरान संतोषजनक जवाब नहीं देने के बाद पुलिस अधिकारी को हिरासत में लिया गया। कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में हुए लेडी डॉक्टर केस में गिरफ्तार ताला प्रभारी Abhijeet Mandal को सस्पेंड कर दिया गया है। कोलकाता के नए सीपी मनोज वर्मा की नियुक्ति के बाद ये पहला बड़ा एक्शन माना जा रहा है। फिर से क्यों नहीं मीटिंग में बनी बात? कोलकाता केस में जूनियर डॉक्टरों का विरोध प्रदर्शन अभी भी जारी है। राज्य सरकार की तरफ से कोशिश जरूर हो रही है कि अब सभी डॉक्टर काम पर वापस लौट जाएं, लेकिन जमीन पर स्थिति इससे उलट दिखाई दे रही। डॉक्टरों के मुताबिक उन्हें मौखिक आश्वासन तो सरकार से मिल रहा है, लेकिन लिखित में कुछ भी नहीं दिया गया। ऐसे में पारदर्शिता की कमी है। डॉक्टरों ने कहा कि वे सरकार से हुई बातचीत से असंतुष्ट हैं और अपनी हड़ताल को जारी रखेंगे। डॉक्टरों ने यह भी आरोप लगाया कि बैठक में डॉक्टरों राज्य सरकार ने बैठक की लिखित कार्यवाही यानी कि मिनट्स ऑफ मीटिंग मांगे थे, जिसे देने से सरकार ने इनकार कर दिया। इस बीच पश्चिम बंगाल मेडिकल काउंसिलिंग ने आरजीकर अस्पताल के पूर्व प्रिंसिपल Sandeep Ghosh का पंजीकरण भी रद्द कर दिया। संदीप से पहले स्पष्टीकरण मांगा गया था, लेकिन तेरह दिन से ज्यादा निकलने के बाद भी कोई स्पष्टीकरण न मिलने पर काउंसलिंग ने यह बड़ा कदम उठाया है। काम पर क्यों नहीं लौटे डॉक्टर? डॉक्टरों के प्रदर्शन को लीड करने वाले देबाशीष हलदार ने एक बयान में कहा है कि हम इस बात की तारीफ करते हैं कि सरकार की तरफ से हमें मौखिक आश्वासन मिल रहे हैं। हमें उम्मीद है कि सरकार अब लिखित भी आश्वासन देगी, लेकिन तब तक हमारी कार्रवाई जारी रहने वाली है। इसके ऊपर डॉक्टरों की एक शिकायत यह भी रही कि मीटिंग की लाइव स्ट्रीमिंग वे नहीं कर पाए। उनके जैसे कई दूसरे डॉक्टर अभी भी सड़क पर बैठे हैं। ऐसे में उन्हें भरोसा देने के लिए स्ट्रीमिंग जरूरी थी, लेकिन वो संभव नहीं हो पाई। अभी के लिए डॉक्टरों का यह भी कहना है कि उनकी कुछ दूसरी मांगों को नहीं माना गया है। इसमें कुछ अन्य अधिकारियों का सस्पेंशन शामिल है। इसके अलावा राज्य के हेल्थ सेक्रेटरी का इस्तीफा भी मांगा गया है। अस्पताल में सुरक्षा बढ़ाने को लेकर भी कई सुझाव दिए गए हैं। वैसे डॉक्टरों की तरफ से स्पष्ट कर दिया गया है कि जब तक सारी मांगे नहीं मान ली जाती, काम पर वापस नहीं लौटा जाएगा। पिछली बार सीएम Mamata Banerjee ने जरूर कहा था कि डॉक्टरों की निन्यानवे फीसदी मांगे मान ली गई है, वे क्योंकि नौजवान हैं, ऐसे में उनकी बातों को सुना गया। लेकिन ममता का यह भी बयान विरोध कर रहे डॉक्टरों को ज्यादा रास नहीं आया और दो टूक कहा गया कि सरकार उनके नौजवान होने की वजह से नहीं झुकी है, बल्कि इसलिए झुकी क्योंकि उनका प्रदर्शन लगातार जारी रहा। अभी के लिए डॉक्टरों की राज्य के चीफ सेक्रेटरी के साथ एक और मीटिंग होने जा रही है, उसमें कई दूसरे बिंदुओं पर चर्चा की बात कही जा रही है। सुलगता सवाल में फिलहाल के इतना ही। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।